महान चाणक्य द्वारा रचित chanakya niti. इंद्रियाणि च संयम्य बकवत पंडितो नरः। देशकाल बलम ज्ञात्वा सर्वकार्याणि साध्येत। सोलह। भावार्थ, बुद्धिमान व्यक्ति को चाहिए कि वह बगुले की भांति इंद्रियों को संयमित कर देश, काल व बल को जानकर सब कार्यों का संपादन करे। व्याख्या, बगुले में एक विशेष गुण इंद्रिय संयम का है। वह जिस भी सरोवर में रहता है, पहले यह देख लेता है कि उस सरोवर में मछलियां कब एक साथ एक ही स्थान पर क्रीड़ामग्न होती हैं। इसका विचार करके वह उस स्थान पर आकर दिखावटी रूप में आंखें मूंद कर एक टांग पर खड़ा होकर मछलियों की क्रीड़ा को देखता रहता है। लेकिन जैसे ही कोई मछली उसके बिल्कुल करीब आ जाती है तो वह उसे झट से निगल जाता है। इसी तरह मनुष्य को भी चाहिए कि वह देश, काल, बल का विचार करके एकाग्रता से कार्य करे। बगुले के इस गुण को ग्रहण करके वह निश्चय ही कार्य में सफलता अर्जित कर सकता है। प्रत्युत्थान च युद्धं च संविभाग च बंधुषु स्वयमाक्रम्य भुक्तं च शिक्षेत् चत्वारि कुक्कुटात्। सत्रह। भावार्थ, मुर्गे में चार गुण होते हैं। प्रातः जल्दी उठना, युद्ध के लिए सदैव तत्पर रहना, बंधुजनों को उचित हिस्सा या भाग देना, आक्रमण करके भी भोजन प्राप्त कर लेना। ये चारों गुण मनुष्य को मुर्गे से ग्रहण करने चाहिए। व्याख्या, मुर्गे की भांति मनुष्य को भी भोर से पहले अर्थात ब्रह्म मुहूर्त में जागने का अभ्यास करना चाहिए। मुर्गा ही एक ऐसा प्राणी है जो ब्रह्म मुहूर्त में जागकर बांग देता है। मुर्गा लड़ने में पीछे नहीं रहता, वह लड़ाई के लिए सदैव तत्पर रहता है। प्रायः देखा भी जाता है कि लोग मुर्गों की लड़ाई कराते हैं। वे ऐसा लुत्फ उठाने के लिए करते हैं, लेकिन लड़ने वाले मुर्गे लड़ाई से कभी पीछे नहीं हटते। पूरे जोश खरोश के साथ तब तक लड़ते रहते हैं जब तक उन्हें अलग नहीं किया जाता है। मनुष्य को भी चाहिए कि वह लक्ष्य प्राप्ति के लिए सतत संघर्ष करता रहे। इसी तरह मुर्गा अपने वर्ग या बंधुजनों को उनका हिस्सा बांटकर जो कुछ बचता है वही ग्रहण करता है। यह उसका अतिविशिष्ट गुण है। मनुष्य को भी चाहिए कि वह अपने आश्रित या बंधुजनों को उनका उचित हिस्सा देने के बाद जो बचे उसे ही प्रेम भाव से ग्रहण करे। मुर्गे में एक और भी गुण है, वह यह कि वह अपना भोजन आक्रमण करके या छीन झपट कर भी प्राप्त कर लेता है। मनुष्य को मुर्गे का यह गुण ग्रहण करते हुए आक्रमण करके नहीं वरन अवसर पाकर अपना भोजन पा लेना चाहिए। यह नहीं कि वह मुर्गे की तरह झगड़ कर भोजन प्राप्त करे। यहाँ आशय यथा अवसर से है। भूमिथुन चरित्व च काले काले च संग्रहम अप्रमत्तम विश्वासम पंच शिक्षेच्वाय सात अठारह। भावार्थ, कौवे में पांच गुण होते हैं।
यथा गुप्त रूप से मैथुन करना, ढीठता दिखाना, समय समय पर अभीष्ट वस्तुओं का संग्रह करना, सदैव सावधान सचेत रहना, किसी पर भी विश्वास न करना। मनुष्य को भी कौवे से इन गुणों को ग्रहण करना चाहिए। व्याख्या कौवा मैथुन छिपकर करता है, यह उसका एक गुण है। वैसे भी भजन, भोजन, मैथुन गुप्त रूप से ही करने की क्रियाएं हैं। मनुष्य को कौवे से यह गुण अवश्य ग्रहण करना चाहिए। विशेषकर आज के संदर्भ में यह आवश्यक है क्योंकि वर्तमान में प्रायः देखा जाता है कि युवा पीढ़ी इतनी उच्छृंखल हो चुकी है कि वह पार्क या सार्वजनिक स्थलों में भी प्रेम प्रदर्शन के बहाने मैथुन क्रिया में लिप्त होती देखती जाती है, जो अनुचित है। कौवा ढीठ होता है। चाणक्य ने इसे उसका गुण कहा है। यदि सामान्य रूप से देखा जाए तो इसका अर्थ जिद्दीपन है और जिद्दी होना गुणों की श्रेणी में नहीं आता। लेकिन यहाँ ढीठ होने का अर्थ सतत चेष्टा से लेना चाहिए, न कि अन्यथा लेना चाहिए। कौवा किसी भी वस्तु को प्राप्त करने के लिए सतत चेष्टा करता है और अंततः उसे प्राप्त कर ही लेता है। किसी किसी की दृष्टि में यह उसकी ढीठता हो सकती है, लेकिन चाणक्य की दृष्टि से देखें तो यह उसका एक गुण है। मनुष्य को भी चाहिए कि वह लक्ष्य प्राप्ति के लिए सतत चेष्टा करता रहे। कौवा सदैव बड़ा सतर्क रहता है। कौवे की तरह ही मनुष्य को भी प्रमाद, आलस्य त्याग कर जागरूक रहना चाहिए। इसी तरह कौवा किसी पर भी विश्वास नहीं करता, यहाँ तक कि वह अपनी ही जाति के अन्य कौवों पर भी विश्वास नहीं करता। मनुष्य को भी उसका यह गुण ग्रहण करते हुए किसी पर एकाएक विश्वास नहीं कर लेना चाहिए। न मालूम कौन कैसा हो। विशेषकर वर्तमान के जैसे हालात बन चुके हैं, उन्हें देखते हुए मनुष्य को किसी पर भी, यहाँ तक कि अपने पड़ोसी, मित्र पर भी आंख मूंद कर कभी विश्वास नहीं कर लेना चाहिए। बहवाशी स्वल्प संतुष्टः सनिद्रो लघुचेतनः स्वामिभक्तश्च शूरश्च श्रदते श्वानतो गुणाः। उन्नीस।